अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ surmai fish curry. तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देख लेते हैं इसको बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ का surmai fish लिया हुआ है और उसको मैंने इस तरीके से बाज़ार से ही कट करवा लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वन टीस्पून मैंने यहाँ पे मेथी दाना लिया हुआ है और वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पे सफ़ेद ज़ीरा लिया हुआ है। दस से पंद्रह मैंने काली मिर्च लिया हुआ है और यहाँ पे मैंने सूखी मिर्च ली हुई है, सूखी लाल मिर्च कश्मीर। इससे जो है ना कलर बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून साबुत धनिया लिया हुआ है। इसी के साथ मैं यहाँ पे और भी मसाले लिए हुए हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वन कप मैंने ग्रेटेड कोकोनट लिया हुआ है। इसको मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है, ये फ्रेश कोकोनट है। और यहाँ पे देखिए मैंने वन लार्ज साइज़ का ऑनियन को इस तरीके से कट कर लिया है। ये थोड़ा सा मोटा मैंने कट किया है, ये पीसने में पीसने में जाएगा।
यहाँ
और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने कुछ हरा धनिया लिया हुआ है, ये भी पीसने में जाएगा। और यहाँ पे देखिए मैंने चुटकी भर हल्दी ली हुई है। और यहाँ पे देखिए दस से पंद्रह मैंने यहाँ पे लहसुन की कलियाँ लिया हुआ है, इसको मैंने छील के रखा है इस तरीके से। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा इमली को मैंने भिगो के रख दिया था पहले से ही। यहाँ पे देखिए मैंने
पहले से ही कढ़ाई को गर्म कर।
अब ये सारे खड़े मसाले जो है हम यहाँ पे थोड़ा सा भून के निकाल लेंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे ग्राइंडर में नारियल को ऐड कर रही हूँ। ज़रूरी नहीं है आप इस तरीके से ग्राइंडर में पीसें, आप मिक्सर से भी इसको बहुत आराम से पीस सकते हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ पे सारे मेरे भुने हुए मसाले मैंने इसमें ऐड कर लिया और यहाँ पे हल्दी भी मैं भी ऐड कर रही हूँ। और इसी के साथ मैं यहाँ पे ऐड करूँगी लहसुन की कुछ कलियाँ। ये देखिए इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से हम बारीक करके पीस के इसका पेस्ट बना लेंगे। अगर आपके पास इस तरीके का ग्राइंडर हो तो आप उस ग्राइंडर में पीस लें। बहुत इजीली मिक्सर में भी इसको पीस सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि मैं ये ग्राइंडर में पीस रही हूँ तो आप भी इसी में पीसें, आप मिक्सर में इसको बहुत आराम से पीस सकते हैं। अब देखें यहाँ पे मैं इसको ढक के थोड़ा सा मैंने पानी भी इसमें ऐड कर लिया है। अब हम इसको ढक के अच्छे से ये बारीक होने तक हम इसको पीस लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टमाटो। ये एक लार्ज साइज़ का टमाटो है, उसको मैं इसमें ऐड करूँगी और इसको भी ढक के अच्छे से हम इसको बारीक करके पीस लेंगे। ये देखिए मसाला भी जो है मेरा बारीक हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए मसाला निकल चुका है। अब मैं यहाँ पे कढ़ाई में ऑयल गर्म कर ली हूँ और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी राई और ये कुछ कटा हुआ लहसुन, उसको भी इसमें ऐड करेंगे और हल्का सा सौते होने देंगे। साथ ही मैं यहाँ पे ऐड करूँगी करी लीव्स। अच्छे से इसको थोड़ा सा हल्का कलर इसका चेंज होने देंगे क्योंकि बहुत अच्छी खुशबू आती है इससे।
अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि मेरे आने वाले नए हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। यहाँ पे देखिए, अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ मसाले को इस तरीके से। बिस्मिल्लाह, अच्छे से इसको अब हम थोड़ा सा भून लेंगे, सौते कर लेंगे ऑयल के साथ। अब हम इसको इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही इस्तेमाल करें। बहुत सिंपल और बहुत टेस्टी रेसिपी है, आप इसको ज़रूर से ट्राई करिएगा। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको ढक्कन ढक के थोड़ा सा मसालों को भून लेंगे अच्छे से, ताकि ऑयल जो है अच्छे से सरफेस पे आ जाए और मसाला भी जो है सब अच्छे से भुन जाए। ये देखिए, ऑयल भी सरफेस पे आ चुका है, मसाला भी अच्छे से भुन चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये इमली का गूदा। इसको मैंने अच्छे से मिक्स करके छान लिया था। अब मैं इसको इसमें ऐड करूँगी और अच्छे से इसको भी मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अभी हम थोड़ा सा और इसको भुनेंगे, ढक्कन ढक देंगे और इसको और मसाले को अच्छे से भुनेंगे। ये देखिए, मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसको हल्का सा मिक्स करेंगे और यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं, जिस तरीके से आपको पसंद हो। तो देखिए, यहाँ पे मैं ये मैंने एक कप पानी लिया था, तो मैंने इसमें पौना कप पानी ऐड किया है, मैंने ज़्यादा पानी ऐड नहीं किया है। अब हम इसको ढक देंगे और इसमें अच्छे से बॉईल आने देंगे। ये देखिए, इसमें अच्छे से बॉईल आ चुका है। अब हम इसमें ऐड करते जाएंगे fish. इस तरीके से fish को ऐड करने के बाद इसको ज़्यादा पकाना नहीं होता है और चम्मच भी बहुत ज़्यादा इसमें हिलाना डुलाना नहीं है। थोड़ा सा डाल दिए और थोड़ा सा इसी तरीके से ये देखिए fish का सालन भी बन चुका है। इस तरीके से थोड़ा सा कढ़ाई वगैरह से हिलाएंगे ना तो भी बस हो जाएगा, वो बहुत अच्छे से पक जाता है। यहाँ पे मैं ढक्कन ढक के और दो मिनट के लिए इसको कुक करूँगी। इसके बाद यहाँ पे देखिए fish curry बनके रेडी हो चुका है। बहुत झटपट और बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है। आप इसको ज़रूर से ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए, बस सब परफेक्टली पक चुका है। अगर आपको ऐसा लगे कि थोड़ा बहुत पका नहीं है तो आप इसको थोड़ा सा और पाँच मिनट के लिए आप इसको ढक के कुक कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से मैं इसको थोड़ा थोड़ा सा चम्मच, ज़्यादा हम चम्मच इसमें से घुमाएंगे नहीं। देखिए, बस अब हम गार्निश करेंगे इसको हरा धनिया के साथ।
ये देखिए बन के तैयार है। तो चले हम डिश आउट कर लेते हैं। अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि मेरे आने वाले नए हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चले फिर मिलती हूँ इसी तरीके की सिंपल सी रेसिपी के साथ। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।